नमस्कार दर्शकों, News18 Local में आपका स्वागत है। वैसे तो इस धरती पर करोड़ों वृक्ष है, लेकिन उनमें से कुछ वृक्ष ऐसे भी हैं जो हजारों वर्षों से जिंदा है और कुछ ऐसे हैं जो चमत्कारिक हैं। ऐसा ही एक वट वृक्ष जनपद मुजफ्फरनगर की तीर्थ नगरी सुख तीर्थ में भी है। यह वट वृक्ष लगभग 5000 वर्ष पुराना वट वृक्ष है, जिसकी शाखाएं 150 फीट ऊंची विशाल है। इस वट वृक्ष की शाखाएं दूर दूर तक फैली हुई है। लोगों का ऐसा मानना है कि इस दिव्य वटवृक्ष के नीचे बैठकर ऋषि सुकदेव मुनि ने सात दिनों तक राजा परीक्षित तथा ऋषि मुनियों को श्रीमद् भागवत कथा सुनाई थी। यह वटवृक्ष आज भी हरा भरा अपनी बाहें फैलाए खड़ा है और अपनी मनोहारी छटा बिखेर रहा है। वटवृक्ष के बारे में मान्यता है कि पतझड़ के दौरान भी इस वटवृक्ष का एक भी पत्ता सूख कर जमीन पर नहीं गिरता है। वह हमेशा अपने पत्ते हरे भरे रखता है, कभी भी इसका एक भी पत्ता नहीं सूखा है। इस वट वृक्ष की एक और विशेष विशेषता है, इस विशाल वृक्ष में कभी भी जटाई उत्पन्न नहीं हुई है। यह वट वृक्ष आज भी ज्यों का त्यों हरा भरा खड़ा हुआ है। वहीं इस वट वृक्ष की पूजा पाठ करने के लिए दूर दूर से श्रद्धालु आते हैं और इस वट वृक्ष की पूजा अर्चना करते हैं और धागा बांधकर अपनी मन्नतें भी मांगते हैं। लोगों का मानना है कि यहाँ पर वट वृक्ष की पूजा अर्चना करने से और धागा बांधने से अपनी मांगी गई मन्नतें पूरी होती है।
अरविंद शर्मा। बताते हैं आज से पाँच हज़ार वर्ष पहले सुखदेव जी महाराज ने अभिमन्यु के पुत्र परीक्षित महाराज को इसी वटवृक्ष की छत्र छाया में भागवत सुना के श्राप मुक्त करा था, क्योंकि जो राजा परीक्षित थे इनके समय में कलयुग का आगमन हो गया था और इनके द्वारा एक ऋषि का अपमान हुआ था, शमीक ऋषि का।
अधिक जानकारी देते हुए पुजारी अरविंद शर्मा ने क्या बताया, आप भी सुनिए।
उन्हें गले में सर्प डाला था तो उन ऋषि के पुत्र ने श्राप दिया था, सर्प डाला है तो सर्प के कारण से मृत्यु हो जाएगी सात दिन के अंदर। तो राजा परीक्षित राजपाट छोड़ के यहाँ पे आए, त्रिकालदर्शी संत महात्मा प्रकट हुए, मेरी मुक्ति कैसे होगी, मैं प्रेत नहीं बनना चाहता, कुछ तो उपाय करो कि जिसने गर्भ में रक्षा करी उन्हीं का ध्यान करो। भगवान का ध्यान किया, सुखदेव मुनि के रूप में भगवान प्रकट हुए। छह दिन तक भगवान की कथा सुनाई, सातवें दिवस अष्टांग योग के द्वारा मोक्ष प्राण निकाल दिए, तो अर्थात उनको मोक्ष प्राप्त हो गया जो पांडवों को नहीं मिल पाया। तो भागवत जो है मोक्ष प्रदाता है, बाकी संसारिक कामनाएं तो पूरी करते ही है। ऐसे तो वटवृक्ष जो होते हैं जंगलों में खड़े हैं, कौन पूछता है, लेकिन ये जो वटवृक्ष है जिस प्रकार से चंदन के साथ में लगे रगड़ने से खुशबू आ जाती है, तो यहाँ तो जब नारायण यहाँ बैठ गए तो नारायण ने इनको पूजवा दिया। तो ना सुखदेव महाराज यहाँ नारायण है तो यहाँ बैठे तो उन्होंने पूजा दिया, इसलिए दूर दूर से लोग भाग आते हैं। ये जो भागवत तो हर भाषा में है ना, तो लोग सोचते हैं कि जहाँ सुखदेव जी ने भागवत सुनाए तो हम भी जीवन में एक बार जाके वहाँ भागवत कथा श्रवण करें। ये अकाल मृत्यु को हरने वाला है, फिर मोक्ष प्रदाता है, संसारिक कामनाएं कराने वाला, प्राप्त कराने वाला है। तो इसलिए दूर दूर से लोग बाग यहाँ पे आते हैं, भागवत श्रवण करते हैं, अपने जीवन को सफल बनाते हैं।
भैया क्या नाम है आपका?
मेरा नाम उज्जवल तोमर है।
अच्छा उज्जवल जी कहाँ से आए हैं?
मैं बागपत का रहने वाला हूँ। बागपत में बड़ौत है, उसके पास का गाँव है मेरा।
अच्छा वट वृक्ष के दर्शन करने आए थे।
जी हाँ।
कितने साल पुराना है? मंदिर में आए श्रद्धालु
ये लगभग पाँच हज़ार वर्ष पुराना है।
अच्छा क्या विशेषताएँ हैं क्या
उज्जवल तोमर ने क्या बताया, यह भी सुनिए।
इसका मतलब धार्मिकता तो इसलिए मानी जाती है, जो सुखदेव ऋषि थे, उन्होंने जो अर्जुन के पोते थे, परीक्षित जी तो उनको कहानी सुनाई थी महाभारत की यहाँ पे।
जी।
तो तब से ये इसको मतलब पूजते हैं और मन्नतें वहाँ जी हाँ।
वट वृक्ष की ही पूजा की जाती है।
मेन तो वही है, बाकी सब मंदिर वंदिर तो बाद में बने, पहले पूजे।
तो क्या मनोकामनाएँ पूर्ण होती है?
जी हाँ वो भी है यहाँ पे।
काफ़ी दूर दूर से भक्त आते हैं।
मेरी भी हुई है, मैं पहले आया था।
अच्छा आपकी मनोकामना पूर्ण हुई है।
जी हाँ।
ठीक है भैया।